इंश्योरेंस सेक्टर में आठ साल में पचास हजार करोड़ रुपए का निवेश आएगा। जी बिजनेस के साथ Exclusive बातचीत में PNB MetLife के MD और CEO Tarun Chugh के मुताबिक मेटलाइफ जल्द कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाएगी। आइए सुनते हैं।
पिछले दिनों जो इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत बड़ा रिफॉर्म हुआ है वो insurance Bill का पास होना, तो इस बिल को आप किस तरह से देखते हैं? इस बिल के बाद इस सेक्टर में क्या बदलाव आएंगे और क्या आपको लगता है कि गोइंग फॉरवर्ड पूरे सेक्टर में कंपटीशन काफ़ी बढ़ जाएगा?
नहीं, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अ, ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है जो हम लास्ट दस साल से सेक्टर परसू कर रहा था, गवर्नमेंट से बात कर रहा था, बातचीत चल रही थी, बट I think ये जो लास्ट छः महीने में जो हुआ है ये एक काफ़ी मोमेंटस चेंज आया है। ऑलरेडी आप चाहे अभी ये एफडीआई की जो, जो बात हुई है और दो, दो चीज़ें मेरे हिसाब से जो बड़ी आई हैं इसमें, एक तो एफडीआई क्लियरेंस जो हो गया है और दूसरा कि आईआरडीए के पावर्स जो हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर दिए गए हैं। ये I think काफ़ी अच्छा हुआ है because पहला तो एफडीआई क्या की, की तरह से अगर देखा जाए सो अभी तक आपको पता है कि 26% ही स्टेक ले सकता है फॉरेन कंपनी। तो इससे क्या होगा कि और फॉरेन पैसा आएगा, इंडिया में फॉरेन पैसा आएगा और दूसरा कंपनीज आईपीओस कर पाएंगे, लिस्ट कर पाएंगे because FII का पैसा आ सकेगा उससे। तो ये, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाएगा। अभी अगर आप देखें कि सेक्टर की ग्रोथ लास्ट एक दो साल से ज़्यादा नहीं रही है, सो मेरे हिसाब से ग्रोथ में काफ़ी फ़र्क पड़ेगा।
insurance Bill के पास होने के बाद फॉरेन कंपनियों का पैसा इंडियन कंपनीज में आएगा और कई कंपनियों की लिस्टिंग भी होगी, तो क्या PNB MetLife की भी गोइंग फॉरवर्ड लिस्टिंग की योजना है? और उसके साथ मैं ये भी पूछना चाहूँगा कि जो अभी आपके जो फॉरेन पार्टनर हैं, क्या वो हिस्सेदारी बढ़ा सकते हैं या फिर और कोई है जो हिस्सेदारी खरीदने के इच्छुक है?
सो अभी Anurag थोड़ा तीन चार महीने ही हुए हैं ये बात शुरू हुई है, तो अभी थोड़ा समय लगेगा ये सब चीज़ों को पूरा नाप तोल के देखा जा रहा है। सो शेयर होल्डर्स की बात चल रही है, सो ऐसा भी कुछ नहीं है कि लिस्टिंग का कोई ज़रूरत है अभी। uh, मेरे हिसाब से सेक्टर में नेक्स्ट एक साल में uh, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दस हज़ार करोड़ रुपया अप्रॉक्सीमेटली सेक्टर में आएगा, uh, ये एफडीआई की वजह से, एफआईआई की वजह से, लिस्टिंग की वजह से। और नेक्स्ट आठ से दस साल में कम से कम मतलब चालीस से पचास हज़ार करोड़ सेक्टर में आएगा। और एक कंपनी बाय कंपनी वेरी करेगा, किस कंपनी किस सिचुएशन में है, कैपिटल चाहती है अभी कि नहीं चाहती है, शेयर होल्डर्स क्या बातचीत करके क्या डिसाइड करते हैं। सो हमारा भी उसके हिसाब से फिर आ, सामने कुछ बनेगा।